नमस्कार दोस्तों सोगते आप सभी का हमारे चैनल पर आप देख रही है नेक्सने लाइफ तर्क्टरिस और होस्ट मंदिरा भेदी ने 30 चून को अपने पती राज कोशिल को खोल लिया उनके पती का निदन दिल का दोरा पढ़ने की वज़ा से हो गया था अब मंदिरा धीरे धीरे पती को खोने के गम से उभरने की कोशिश कर रही है और इसमें उनकी खास तोस्त मौनी राय उनकी मदद कर रही है आपको बताते हैं कि मौनी इन दिनों अक्सर मंदिरा के घर जाती रहती है ताकि वे अच्छा फिल कर सके कुछ गंटे पहले ही मोनी ने अपने इंस्टाग्रेम पर मंदिरा के साथ फोटोस को शेयर किया जिसमें मंदिरा के चहरे पर कई दिनों बाद खुशी नज़र आ रही थी मोनी ने फोटोस को शेयर करके हो लिखा My Baby Strong मोनी ने जो फोटो शेयर की है उसमें दोनों एक दूसरे को पकड़े हुए नज़र आ रही है और बेहुत कुछ भी नज़र आ रही है उनकी शेयर की फोटोस पर बॉलिवूड टीवी सेलेब्स और फैंस भी ज़िए कर कमेंट्स कर रहे हैं आपको बता दें कि मंदिरा बेदा का राज कोशल से मुलाकात का जो सिलसला था वो 1996 में मुकल आनंद के घर में पहली बार शुरू हुआ है उससे पहले मंदिरा दिलवाले दुलहनिया ले जाएंगी जैसी फिल्म में काम कर चुकी थी मंदिरा वहाँ एक आडिशन देने गई थी और राज मुकल आनंद के असिस्टेंट की रूप में काम कर रहे थे राज कोशल ने एक इंटर्वी में बताया था कि जब मैंने पहली बार मंदिरा को देखा तो वह एक लाल और सफेद रंग की धारी धार टी-शिर्ट और खाकी पैंट पहनी हुई थी जिसमें वह बहुत खूब सूरत भी लग रही थी हलंकि मैंने मंदिरा को इससे पहले डीडियल जे में भी देखा हुआ था लेकिन मैंने उन पर कभी ध्यान नहीं दिया था लेकिन बाद में मैं उन्हें पसंद करने लगा था दोस्तों आपको बता दें कि मंदिरा वेदी ने 14 फेबरुरी 1999 को फिल्मेकर राज कोशल से शादी कर ली थी शादी के 12 साल बाद मंदिरा 2011 में पहली बार मा बनी थी उन्होंने 19 जून 2011 को बेटे वीर को जनम दिया था बेटे वीर के जनम के 9 साल बाद मंदिरा बेदी ने दोबारा मा बनने का फैसला किया हलंकि इसके लिए उन्होंने एक बेटी को गोद ले लिया आपको बता दें कि मंदिरा और उनके पती राज कोशल ने जुलाई 2020 में अपने परिवार में नए सद्ध से कस्वागत किया था कपल ने चार साल की बच्ची को गोद लिया था और सोशल मीडिया के जरीए इस बात की जानकारी फैंस के साथ साँचा भी की थी बेटी को गोद लेने के बाद मंदिरा और राज कोशल का परिवार कमपलीट हो गए था मंदिरा ने अपनी बेटी का नाम तारा बेदी कोशल रखा था मंदिरा ने इंस्टाग्रeम पर बेटी के साफ फॉटो को भी शेयर किया था उन्होंने बताया कि तारा जुलाई 2020 में उनके परिवार का हिस्सा बन गई है आपको बता दें कि मंदिरा पिछले दो साल से एक बेटी को गोद लेने की कोशिश कर रही थी फादर स्डे के मौके पर आज ने दोने बच्चों के साफ फॉटो शेयर की थी जिसमें सभी काफी खुश नजर आ रहे थे नेक्स्टनैलाइफ की रिपोर्ट